दोस्तो तीसरे वंडे में डेब्यू करेगा टीम इंडिया के लिए भारत का सब से नंबर वन यूअ फिनिसर तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताने वाले हैं इस वीडियो में अगर आप भारती टीम के फैन तो इस वीडियो का लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो भारत और वेस्टर नीच के बीच के ले गए तीन मैचों की वन्डे सिरीज का तीसरा और आखली मुकाबला सुक्रुवार को एहमदाबाद के मैदान पर खेला जाएगा लगातार दो मुकाबलों में जीत के बाद सिरीज अपने नाम कर चुकी रोहित एंड कंपनी के नजर अब एहम मुकाबले पर जीत पर होगी और क्लीन स्वीप करने पर होगी दोस्तों MS दोनी के जाने के बाद भारती टीम ने लगातार फिनीसर्स की तलास की है पर फिनीसर्स मिली नहीं पाते हैं भारती टीम को कभी किसी की लाड़ी से संतोस करना पड़ता है तो कभी किसी लेकिन अब भारती टीम के पास एक तगड़ा फिनीसर है जो कि भारती टी इताकर मैच को खत्म करते हैं तैसे में भारती टीम ने इन्हें वेस्टेंडी की खिलाव अपनी स्कॉर्ड में सामिल किया था पर सुरुवात के दोनों मुकाबले में उन्हें मौका नहीं दिया गया था पर हमाना जा रहा है कि तीसरा और आखरी मुकाबला बहुत आहम होने सारुक खान को इसे मुकाबले में मौका भी मिल सकता है धरसल सारुक हान की फिनिसिंग स्किल देखकर दीपकुद्डा को तीसरे मैच के लिए आराम दिया सकता है साथ ही एक फिनिसर भी है तो उनको मौका ज़रूर दिया जाएगा आपके इससाब से किसे मौका मिलना चाहि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को जॉइन करें इसका लिंक के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद